बीते रात हुए ओलावृष्टि में किसानों की फसल पूरी तरीके से चौपट हो गई है। हम इस वक्त मौजूद हैं किसानों के बीच में और उन खेतों के बीच में जहां पर सरसों, धनिया, गेहूं, मसूर, चना, इन सभी की फसलों को काफ़ी बड़े स्तर पर नुकसान पहुंचा है। किसानों की कमर तोड़ने वाले इस वाक़े के बाद में किसान काफ़ी हद तक परेशान हैं। किसान हमारे साथ मौजूद हैं, हम देख सकते हैं फसलें बुरी तरीके से प्रभावित हुई हैं। किसान बुरी तरीके से परेशान है। अपनी मेहनत की जो फसल थी, मेहनत की खून पसीने की मेहनत से जो उन्होंने फसल उगाई थी, उसको यहाँ पर बर्बाद होता देख उनके आंसू ही निकल रहे हैं। जी बताइए, ये जो ओलावृष्टि हुई कितना नुकसान हुआ है?
अरे सर पूरा नुकसान होगा, बिल्कुल सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है यहाँ पे। सरसों, चना, मसूर बिल्कुल नष्ट हो चुके हैं, धरती में गड़ गए हैं। जो स्थिति है, कट नहीं रहे, कटने की भी स्थिति में नहीं है। अगर कटवाएंगे भी तो लेबर को खर्चा घर से देना पड़ेगी, हमें लेबर को खर्चा भी नहीं निकलेगा। बहुत ज़्यादा परेशान हो गए।
अच्छा, कल ओले जब गिरे थे उसके लगातार काफ़ी ओलावृष्टि हुई थी, क्या मन में आप लोगों के चल रहा था? क्या परेशानी?
अरे साहब बहुत दुख।
जी सर, दवाइयों के भी पैसे नहीं बचे, बच्चों को पालेंगे कैसे अब? ये हमारी तो इतनी बुरी कंडीशन हो गई है कि क्या बताएं आपको, बता भी नहीं सकते कुछ। जी हमारे दिल से पूछे कोई, ना तो कोई अधिकारी आ रहा है यहाँ पे और ना कोई सुनवाई है। तहसीलदार साहब आए थे तो आश्वासन दे गए कि आपका जो है मुआवजा दिया जाएगा, आपका सर्वे किया जाएगा। अब ये पता नहीं है होगा या नहीं होगा।
या आप लोगों के द्वारा चक्का जाम भी किया गया था, उसके बाद में क्या प्रशासन ने क्या आश्वासन दिया आपको?
जी तहसीलदार साहब आए थे, अपर कलेक्टर साहब आए थे, उनने आश्वासन दिया है कि आज के आज आपका 24 घंटे के अंदर आपका बिल्कुल मुआवजा दिया जाएगा और आपका सर्वे किया जाएगा। खेत खेत पे जाके जो है टीम आएगी, तीन टीमें बनाई गई हैं हमारी पंचायत के लिए और वो सर्वे करेंगी खेत खेत पे जाके।
आप भी खेती किसानी जुड़े हैं, क्या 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 आश्वासन दिया अभी यहाँ पे प्रशासनिक व्यवस्था?
जी, खेती किसानी करते हैं। आश आश्वासन ये दिया है, कल सात तीन या दो तारीख में जो ओलावृष्टि हुई है चार और पाँच के बीच में, उस ओलावृष्टि ने कमर तोड़ कर रख दी है किसान की। सारी उम्मीदों पे पानी क्या ओले ही फिर गए वे तो सब। और प्रशासन आश्वासन दे के गया है और उसके दो दिन के सर्वे करा के इसको उचित मुआवजा दिलाने की आश्वासन दे के प्रशासन गया है।
ये खेती बाड़ी आप लोग करते हैं तो खेती बाड़ी करते वक्त क्या आपको लगता है कि हम उसकी फसल पूरी ले पाएंगे, उसका जो परिणाम है खेती बाड़ी का निकल पाएगा, क्या लगता है आपको?
नहीं सर, सर
इससे पहले तो लगता था सर।
ये बताइए,
ओलावृष्टि में कल की स्थिति ये थी कि मैं यहीं खेत पे था, सरसों कट रही थी, तो कम से कम बहुत बुरी स्थिति भई है, बहुत जगह उरे भी लगे हैं मेरे। और अभी टीम आई थी, आश्वासन दे के चले गए कि बस हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, लेकिन हमें कोई उम्मीद नहीं दिख रही कि सरकार इसका कुछ वो कर सकेगी। पटवारी ने भी कोई एक्शन नहीं लिया साहब। कल दो चार चार बार फ़ोन भी लगाए, फ़ोन भी नहीं उठाओ पटवारी ने, बिल्कुल भी।
वो घर जाते हैं भैया, जब
घरे जाते हैं तो पैसे अलग मांग रहा हो, वो तो बुरी कंडीशन करता है।
बताओ कहाँ जाओ।
क्या क्या किन किन फसलों का नुकसान हुआ है आपने क्या क्या?
सब फसल को नुकसान होगा।
चना
चना धना मसूर सबको नुकसान होगा और कटवे की स्थिति में नहीं है।
सरसों गेहूँ वो गाय भैंसों को भूस भी नहीं है।
हाँ और बस भी नहीं है जानवर ने बताओ क्या करें।
हमारे साथ और भी और भी किसान यहाँ पर मौजूद हैं। किसानों से हम बात किए लेते हैं। किसान काफ़ी परेशान हैरान है। जी बताइए, ये जो पूरा जो क्षेत्र है, कितना लगभग गांव से प्रभावित होंगे अभी ओलावृष्टि से?
कम से कम पंद्रह बीस गाँव है यहाँ से लेके नहीं और साड़ोरा अशोकनगर तक गए वो तो बीच में गोरा चौरो लिछेरा बरखेरा ये सब इमजरा और आगे भी गए।
इन तीन चार ग्रामों में ज़्यादा नुकसान है।
या यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो गया, मतलब बहुत बड़े बड़े पाँच पाँच सौ ग्राम के बोले थे।
कितना आपको लगता है कितना फसल का जो नुकसान हुआ है, आप लोग कितना उसको क्षतिपूर्ति मांग कर रहे हैं? आप कितना मांग कर रहे हैं आप लोग, मुआवजा कितना मिलना चाहिए?
कम से कम सौ परसेंट ही हो गया वो तो। अरे अब मुआवजा सरकार देगी, अब मुआवजा हमारा तो जैसे हमारी फसल है, हमारे खेत में बो रही है, पाँच लाख की थी वो हमको पाँच लाख थोड़ी देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार दो हज़ार रुपया देती है सरकार, इतना ही देती है।
ये अभी एक चक्का जाम भी किया गया था किसानों के द्वारा, उसमें चुनाव बहिष्कार को लेकर भी कुछ बातें करी गई थी।
देखो, चुनाव अलग चीज़ है और ये फसल किसानों की जो नुकसान हुआ है वो हमें चाहिए सौ परसेंट। कई बार नुकसान सरकार बिल्कुल पटवारी लोग जो है बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं। पिछले साल भी नुकसान हुआ सोयाबीन का, जब भी कोई नहीं आया था। अभी भी जो है तहसीलदार साहब आए, वे चले गए और हो सकते आए या ना आए, हमारा कुछ नहीं सुनता है। हमारे गाँव में वैसे ही पिछड़ा देखते हैं और इतनी नुकसान है कि मवेशी ये भुस्सा भी नहीं मिलेगा, मवेशी कहाँ से पालेंगे, हमारा पालना पीछे है, मवेशी भुस्सा नहीं मिलेगा, किसान तो बिल्कुल बिल्कुल बर्बाद हो चुका है। गेहूँ में सौ परसेंट नुकसान है, धनिया में सौ है, चना में सौ है, मसूर में सौ है, सरसों में सौ है, कुछ भी नहीं बचा। भैंसों का चाला भी कट गया है, जैसा लूसन होता है ना वो भी बर्बाद है, कुछ नहीं मिलेगा। किसान बहुत परेशान है यहाँ का और बिल्कुल भी सुनवाई नहीं करते हैं। जैसे कल भी जैसे चार बजे के बाद कोई भी टीम आ सकती नहीं आई, वैसे कोई दिक्कत नहीं, जैसे सूखने के बाद होती है जैसे ज़्यादा दिखता है नुकसान इतना है, आप दो दिन बाद देखोगे और नुकसान दिखेगा हमारे को, बहुत नुकसान होगा।
क्या मांग है प्रशासन से अब आप लोग?
प्रशासन से यही मांग है कि हमारे जैसे बारह कुंटल बीघा गेहूं करता है, उसमें कम से कम पाँच कुंटल बीघा का तो मुआवजा दिया जाए किसानों को, नहीं फिर क्या मिलेगा किसान के पास, कुछ नहीं है।
तो लगत ही हो गई।
लगत किसान दवाई डालता है, दो दो बार खाद डालता है और कोई बीमारी आती है वो डालती है, इल्ली की इल्ली लगती है चलो हम वो डालता है। किसान रोग जैसे गेहूं में कोई भी रोग लगता है जब दवाई डालता है, किसान के पास कुछ नहीं बचा। आज जो है जैसे अपन व्यापार बनिया लोग लो, लो, लोगों से ले कुछ ने उधार लिया है, उन्हें कहाँ से देंगे, शादी कहाँ से करेंगे, बच्चे पढ़ने उन्हें कहाँ से पढ़ाएंगे, कुछ नहीं है किसान के पास, किसान बर्बाद है साहब।
क्या लगता है चक्का जाम जो आप लोगों ने किया था उसमें क्या मांगे आप लोगों ने रखी? क्या
जी सर, हमारी तो एक ही मांग है, बस हमारा जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई हो जाए और हम, हम इससे आगे और कुछ नहीं चाहते।
आप लोग क्या चाहते हैं?
बस यही हम चाहते हैं कि उसका कोई भरपाई हो जाए, इसका मुआवजा मिल जाए हमारे लिए, किसान के लिए। किसान नहीं परेशान हो जाएगा, क्या खिलाएगा, क्या कर, खाएगा, क्या करेगा, अगर उसके लिए कोई रास्ता ही नहीं है ना।
तो उसके लिए ज़रूरी है कि प्रशासन ध्यान दे उस पर, वो जो उसका मुआवजा जाँच दे। और जांच निष्पक्ष होना चाहिए, नहीं पटवारी लोग क्या है वो गड़बड़ कर देते हैं, पेंसिल से लिख ले जाते हैं और मजा कर रबड़ फेर के और लीड से लिख लेते हैं। और जैसे जहाँ अगर लीड से लिखवा भी दिया तो वह पढ़ना है तो भाई जहीं फेंक जाते मान के जई कोरे बकोरे पहुंची और बस फिर दूसरे पन्ना ले लेते हैं। अब बागों हम सिंह फिर रहे ये स्कीम है।
तो ओलावृष्टि से परेशान किसान अपनी मेहनत की जो फसल है, पैदावार थी, शायद अब उस पैदावार से किसान रूबरू हो रहे हैं। किसान अपनी फसलों को देखकर खून के आंसू रो रहे हैं। किसान परेशान है, लेकिन किसान लगातार कह रहा है कि आखिर सरकार हमारी कब सुनेगी, प्रशासन हमारा कब सुनेगा, प्रशासनिक जो व्यवस्था है सर्वे को लेकर आखिर कब सर्वे टीम खेतों में उतरेगी। MP Tak के लिए Guna से विकास दीक्षित की रिपोर्ट।